हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं daily twenty five one word substitution और आज का जो हमारा पहला वर्ड है वो है डिग्निटरी। डिग्निटरी की स्पेलिंग क्या होती है? D I G N I T A R Y. Dignitary का मतलब क्या होता है? A person who holds a high office. एक ऐसा पर्सन जो हाई ऑफिस होल्ड करता है, मतलब जो उच्च पद पर आसीन व्यक्ति है, जिसको उच्च पद मिला है, उस पर्सन को बोलते हैं डिग्निटरी। तो डिग्निटरी का मतलब होता है a person who holds a high office. एक ऐसा पर्सन जिसको हाई ऑफिस मिला है, मतलब उच्च पद पे है, उस पर्सन को हम क्या बोलते हैं? डिग्निटरी। नेक्स्ट है डिलेटेंट। डिलेटेंट की स्पेलिंग क्या होती है? D I L E double T A N T E. Dilettante का मतलब होता है a dabbler in the arts and literature या फिर एन एडमायरर ऑफ आर्ट, मतलब कला एवं साहित्य में सतही रुचि रखने वाला। सतही का मतलब थोड़ा, कला और साहित्य में थोड़ा सा रुचि रखने वाला, सतही रुचि रखने वाला, उसको हम बोलते हैं डिलेटेंट। और इसी को हम डैबलर भी बोलते हैं। तो डिलेटेंट का जो सिनोनिम हो जाएगा वो डैबलर हो जाएगा। नेक्स्ट है डिप्थीरिया। डिप्थीरिया की स्पेलिंग क्या होती है? D I P H T H E R I A. Diphtheria का मतलब होता है an infectious disease in the back of the throat. तो डिप्थीरिया जो होती है ये एक इन्फेक्टियस डिसीज़ होती है जो कि थ्रॉट के पीछे, गले में जो थ्रॉट होता है उसके पीछे होती है, उसको बोलते हैं डिप्थीरिया, जिसको हम बोलते हैं गले की संक्रामक बीमारी जो होती है उसको बोलते हैं डिप्थीरिया। नेक्स्ट वर्ड है डिप्लोमेसी। एक वर्ड है डिप्लोमेसी और एक वर्ड है डिप्लोमेट। तो डिप्लोमेट वो पर्सन होता है an official representing a country abroad. Diplomat वो पर्सन होता है जो अब्रॉड में अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करता है। डिप्लोमेट वो पर्सन होता है जो अब्रॉड में मतलब विदेश में अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करता है, वो रिप्रेजेंटेटिव होता है, मतलब किसी दूसरे कंट्री में अपने देश का प्रतिनिधित्व करने वाला, उसको बोलते हैं डिप्लोमेट, जिसको हम बोलते हैं राजनयिक। और इसी वर्ड का सिनोनिम हो जाएगा स्टेट्समैन। डिप्लोमेट और स्टेट्समैन ये दोनों एक ही होते हैं, ये, ये वर्ड एक दूसरे के सिनोनिम होते हैं। और डिप्लोमेसी क्या होता है? The art practised by statesman, मतलब स्टेट्समैन या फिर डिप्लोमेट के द्वारा जो भी अपनाई गई नीति होती है उसको बोलते हैं डिप्लोमेसी, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं कूटनीति। तो डिप्लोमेट वो पर्सन होता है जो अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है विदेश में, अब्रॉड में, और उसके द्वारा जो भी अपनाई गई नीति होती है उसको बोलते हैं डिप्लोमेसी, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं कूटनीति।
नेक्स्ट है डिप्सोमेनिया। डिप्सोमेनिया तो यहाँ पे एक रूट वर्ड मेनिया है, तो किसी भी वर्ड के लास्ट में अगर मेनिया लग जाए तो उसका मतलब होता है कि उस आदमी को उस चीज़ की लत लग गई है। तो डिप्सोमेनिया का मतलब हो जाएगा irresistible craving for alcoholic drink या फिर the inability of a person to shun alcoholic drinks. तो यहाँ पे सन एक वर्ड है सन, इसका मतलब है दूर रहना। तो एक इंसान के अंदर एक ऐसी इनएबिलिटी है कि वो अल्कोहलिक ड्रिंक से दूर नहीं रह सकता, मतलब उसको ड्रिंक करने की लालसा है, उसको लत है, उस पर्सन को बोलते हैं डिप्सोमेनिया। उसको जो भी ड्रिंक करने की लत है, जो भी शराब पीने की लत है, तो उस लत को क्या बोलते हैं? उस लत को बोलते हैं डिप्सोमेनिया। और अगर हम बात करें उस पर्सन की, तो हम उस पर्सन को बोलेंगे डिप्सोमैनियक। नेक्स्ट है डायरेक्टिव। डायरेक्टिव का मतलब होता है जनरल इंस्ट्रक्शन, जो भी सामान्य निर्देश होते हैं उसको हम बोलते हैं डायरेक्टिव। नेक्स्ट है डायरेक्टरेट। डायरेक्टरेट का मतलब क्या होता है? Board of directors in a company और एन ऑर्गेनाइजेशन। डायरेक्टरेट का मतलब होता है board of directors in a company और एन ऑर्गेनाइजेशन, मतलब किसी भी कंपनी या संगठन में जो भी निर्देशकों का समूह होता है, जो भी डायरेक्टर्स का समूह होता है, उसको हम बोलते हैं डायरेक्टरेट। नेक्स्ट है डायरेक्टरी। डायरेक्टरी का मतलब होता है a book of names and addresses, मतलब एक ऐसा बुक जिसमें किसी भी किसी भी पर्सन का नाम लिखा हो, एड्रेस लिखा हो, कॉन्टैक्ट नंबर लिखा हो, उसको बोलते हैं डायरेक्टरी। नेक्स्ट है डर्ज। डर्ज की स्पेलिंग होती है D I R G E. Dirge का मतलब होता है अ फ्यूनरल सॉन्ग या फिर a song sung at a burial. तो डर्ज का मतलब अ फ्यूनरल सॉन्ग होता है, मतलब जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो जो भी शोक गीत गाया जाता है उसको बोलते हैं डर्ज। नेक्स्ट है डिस्टॉर्ट। डिस्टॉर्ट का मतलब होता है pull out of usual shape. Distort का मतलब क्या होता है? Pull out of usual shape, मतलब किसी भी चीज़ के सामान्य आकृति में परिवर्तन, किसी भी चीज़ के सामान्य शेप में जो भी परिवर्तन होता है उसको बोलते हैं डिस्टॉर्ट।
नेक्स्ट है डाइवर्जन। डाइवर्जन का मतलब होता है चेंज इन डायरेक्शन, मतलब दिशा में परिवर्तन, उसको हम बोलते हैं डाइवर्जन। जैसे जब हम सड़क पे चलते रहते हैं और मान मान लीजिए कि कहीं रोड बन रही है, तो वहाँ पे लिखा रहता है रूट डाइवर्जन, मतलब रास्ते को चेंज किया गया है, तो वही है डाइवर्जन। डाइवर्जन का मतलब है चेंज इन डायरेक्शन, दिशा में परिवर्तन को बोलते हैं। नेक्स्ट है डिविडेंड। डिविडेंड का मतलब होता है money paid to share holder by a company. Dividend का मतलब होता है money paid to share holder by a company. तो किसी कंपनी द्वारा जो भी शेयर धारक हैं, जो भी शेयर होल्डर हैं, उनको जो भी धन दिया जाता है उसको बोलते हैं डिविडेंड। किसी भी कंपनी द्वारा जो भी शेयर होल्डर होते हैं उनको पैसा डिवाइड करना, उनको पैसा डिवाइड करना, उसी को हम बोलते हैं डिविडेंड। नेक्स्ट है डोमिसाइल। डोमिसाइल का मतलब होता है a place of permanent residence, मतलब जो भी स्थायी निवास स्थान होता है उसको बोलते हैं डोमिसाइल। जैसे हम कोई भी फॉर्म फिल करते हैं ना, तो वहाँ पे बहुत सारे मतलब इंस्ट्रक्शन लिखे रहते हैं कि जो भी पाकिस्तान से आया हो, मतलब ये सब लिखा रहता है, तो वहाँ पे ये वर्ड यूज़ होता है डोमिसाइल। नेक्स्ट है डॉर्मिट्री। डॉर्मिट्री का मतलब होता है a large sleeping room with many beds in a college और पब्लिक इंस्टीट्यूशन, उसको बोलते हैं डॉर्मिट्री। ये एक लार्ज स्लीपिंग रूम होता है जिसमें बहुत सारे बेड्स होते हैं किसी भी कॉलेज या फिर पब्लिक इंस्टीट्यूशन में, उसको बोलते हैं डॉर्मिट्री। मतलब अनेक व्यक्तियों के जो भी सोने का, जो भी सोने का, अ, शयन कक्ष होता है, मतलब सोने का जो भी रूम होगा उसको बोलेंगे डॉर्मिट्री। नेक्स्ट है डॉसिए। डॉसिए की स्पेलिंग क्या होती है? D O double S I E R. इसको पढ़ते हैं डॉसिए, इसको प्रोनाउंस करते हैं डॉसिए। इसका मतलब होता है a collection of documents that contains information about a person, an event और अ सब्जेक्ट। तो डॉसिए क्या होता है? ये कलेक्शन होता है डॉक्यूमेंट्स का जिसमें इंफॉर्मेशन होता है किसी भी पर्सन का, इवेंट का या फिर किसी भी सब्जेक्ट के बारे में। किसी व्यक्ति, घटना या विषय से संबंधित जो भी सूचना, सूचना वाला डॉक्यूमेंट का कलेक्शन होगा उसको बोलेंगे डॉसिए। नेक्स्ट है डॉटेज। डॉटेज की स्पेलिंग क्या होती है? D O T A G E.
इसका मतलब होता है extreme old age when a man behaves like a fool. मतलब एक्सट्रीम ओल्ड एज, जब आदमी बहुत ही ज़्यादा बूढ़ा हो जाए और वो बिहेव करने लगे फूल की तरह, मतलब मूर्खों की तरह बिहेव करने लगे। एक ऐसी अवस्था, वृद्धावस्था की एक ऐसी अवस्था जिसमें कोई भी आदमी बिहेव करने लगे फूल की तरह, मतलब मूर्ख की तरह, मूर्खतापूर्ण हरकतें करने लगे, तो उसको बोलते हैं डॉटेज, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं सठियाना। हम बोलते हैं ना कि बुढ़ा सठिया गया है, तो उसको हम बोलते हैं डॉटेज। तो उस ओल्ड एज को हम क्या बोलेंगे? उस ओल्ड एज को हम बोलेंगे डॉटेज। तो यहाँ पे डॉटेज में भी एज आ रहा है, डॉट एज, डॉट एज, इसमें भी एज आ रहा है और ओल्ड एज में भी एज आ रहा है। तो डॉटेज का मतलब एक्सट्रीम ओल्ड एज। नेक्स्ट है ड्राफ्ट। इसको पढ़ते हैं draught, D R A U G H T. इसको प्रोनाउंस करते हैं ड्राफ्ट। इसका मतलब होता है गस्ट ऑफ विंड, हवा के झोंके को बोलते हैं ड्राफ्ट। एक इसी से रिलेटेड एक और वर्ड होता है, उसको हम बोलते हैं ड्राउट। इसकी स्पेलिंग होती है D R O U G H T. Drought का मतलब क्या होता है? वांट ऑफ रेन, मतलब वर्षा की कमी या फिर अभाव, अकाल, सूखा, उसको हम बोलते हैं ड्राउट। अब यहाँ पे दो वर्ड हैं, एक है ड्राफ्ट और एक है ड्राउट। दोनों की स्पेलिंग लगभग सेम है, इसमें है ए और इसमें है ओ। अब इन दोनों वर्ड को हम याद कैसे करेंगे? तो यहाँ पे जो वर्ड लिखा है ड्राफ्ट, इसमें आ रहा है D R A U G S T, तो इसमें वर्ड आ, मतलब इसमें जो स्पेलिंग है वो है ए। तो ए से हम याद रखेंगे एयर को, ए से एयर। तो ड्राफ्ट में, ड्राफ्ट में ए है और ए से हम याद रखेंगे एयर। तो एयर मतलब, एयर मतलब क्या हो जाएगा? हवा हो जाएगा, मतलब हवा का झोंका। तो ड्राफ्ट में क्या आ रहा है? ए आ रहा है, ए से क्या हो जाएगा? एयर हो जाएगा। तो ड्राफ्ट का मतलब हो जाएगा गस्ट ऑफ विंड, हवा का झोंका। और जब ये याद हो जाएगा तो हमें तो ये पता ही चलेगा कि ये क्या है, ड्राउट है, D R O U G S T. इसका मतलब हो जाएगा अकाल या फिर सूखा। नेक्स्ट है ड्रॉन। इसकी स्पेलिंग होती है D R A W N. इसका मतलब होता है a game that results neither in victory nor in defeat, उसको बोलते हैं ड्रॉन। इसका मतलब होता है अनिर्णित खेल जिसमें कोई भी हार जीत न हो, उसको हम बोलते हैं ड्रॉन। नेक्स्ट है ड्रोमोमेनिया। तो ये वर्ड के लास्ट में क्या आ रहा है? मेनिया आ रहा है। तो इसका भी मतलब क्या हो जाएगा कि ये लत है, किसी प्रकार की ये लत है। तो ड्रोमोमेनिया का मतलब क्या हो जाएगा? Mania for traveller.
तो यात्रा करने की जो भी तीव्र लालसा होगी, मतलब यात्रा करने की जो भी लत होगी, उसको हम बोलेंगे ड्रोमोमेनिया। नेक्स्ट है ड्राउट, ये हम पढ़ चुके हैं, इसका मतलब होता है अभाव या फिर अकाल। नेक्स्ट है ड्रोवर। ड्रोवर का मतलब होता है one who deals in cattle, मतलब मवेशियों का जो व्यापार करता है उसको बोलते हैं ड्रोवर। कैटल मतलब क्या होता है? कैटल मतलब होता है जैसे काऊ या फिर बफेलो, उसको बोलते हैं कैटल, मतलब इस टाइप के एनिमल को कैटल बोलते हैं। तो ड्रोवर का मतलब होता है कि जो कैटल का व्यापार करे उसको हम बोलते हैं ड्रोवर। यहाँ पे एक फिक्स्ड प्रेपोजिशन यूज हुआ है डील्स इन, डील इन। तो यहाँ पे डील के साथ इन का यूज़ होता है और डील इन का मतलब होता है ट्रेड इन, व्यापार करना। ये फिक्स्ड प्रेपोजिशन है, डील के साथ इन का यूज़ होता है तो इसका मतलब होता है ट्रेड इन, व्यापार करने को बोलते हैं। नेक्स्ट है drown, D R O W N. Drown का मतलब होता है to die in water और any other liquid because one is unable to breathe. तो ड्राउन, ड्राउन का मतलब क्या होता है? D R O W N, drown का मतलब होता है टू डाई इन वाटर, मतलब वाटर में डाई हो जाना, वाटर में मर जाना या फिर किसी दूसरे लिक्विड में, क्योंकि one is unable to breathe, क्योंकि आप सांस नहीं ले पा रहे हैं, उसको बोलते हैं ड्राउन। तो हमारे पास दो वर्ड होते हैं डूबने का, एक, एक तो वर्ड होता है सिंक और एक होता है ड्राउन। तो सिंक जो होता है वो नॉन लिविंग के लिए यूज़ करते हैं, कोई भी नॉन लिविंग डूब जाए तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं सिंक का। लेकिन जब हम सिंक का यूज़ लिविंग के लिए करते हैं, सजीव के लिए करते हैं, तो वो, वो खाली डूबेगा, वो खाली डूबेगा, मरेगा नहीं। तो वहाँ पे हम उसको लिविंग के लिए यूज़ करते हैं सिंक को। और ड्राउन का मतलब होता है कि डूब के मर जाना। ये दो वर्ड होते हैं। नेक्स्ट है ड्रगिस्ट। ड्रगिस्ट एक ऐसा पर्सन होता है who prepares and sells drugs, मतलब जो दवा बनाए या फिर दवा बेचे उसको हम बोलते हैं ड्रगिस्ट। नेक्स्ट है डफर। डफर की स्पेलिंग होती है D U double F E R. Duffer का मतलब होता है a slow witted and incompetent person, मतलब एक ऐसा पर्सन जो कि मद, मंद बुद्धि का हो या फिर अयोग्य व्यक्ति हो, उसको बोलते हैं डफर। नेक्स्ट है ड्यूप्लेक्स। ड्यूप्लेक्स का मतलब क्या होता है? A residing building divided into two apartments. तो एक ऐसी बिल्डिंग जो कि डिवाइड हो टू अपार्टमेंट में, उसको बोलते हैं ड्यूप्लेक्स।
उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं डुप्लेक्स। फ्रेंड, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।